हरे Krishna. आज हम श्रीमद् Bhagwad Gita के पाँचवें अध्याय के चौदहवें और पंद्रहवें श्लोकों को पढ़ेंगे। आइए पहले चौदहवें श्लोक का स्वर से गायन करें। न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभुः, न कर्म फल संयोगं स्वभावस्तु प्रवर्तते। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। न कर्तृत्वं न कर्माणि, न कर्तापन को, न कर्मों की। लोकस्य सृजति प्रभु, लोगों के रचना करते हैं परमेश्वर। न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभु। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। न कर्म फल संयोगम, न कर्म फल के संयोग को। स्वभावस्तु प्रवर्तते, स्वभावः तु यानी स्वभाव ही किंतु बरत रहा है। न कर्म फल संयोगम स्वभावस्तु प्रवर्तते। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, परमेश्वर लोगों के न कर्तापन की, न कर्मों की और न कर्म फल के साथ संयोग की रचना करते हैं, किंतु ये तो स्वभाव ही बरत रहा है, अर्थात यह सब तो प्रकृति के गुणों द्वारा ही किया जाता है। आइए अब पंद्रहवें श्लोक का स्वर से गायन करें। नादत्ते कस्यचित् पापं न चैव सुकृतं विभुः, अज्ञानेनावृतं ज्ञानं तेन मुह्यन्ति जन्तवः। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। नादत्ते कस्यचित् पापं, न आदत्ते कस्यचित् पापम यानी नहीं ग्रहण करते हैं किसी का पाप। न चैव सुकृतं विभुः, नहीं च एव तथा निश्चय ही पुण्य को परमेश्वर। नादत्ते कस्यचित् पापं न चैव सुकृतं विभुः। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। अज्ञानेनावृतं ज्ञानम, अज्ञानेन आवृतम यानी अज्ञान द्वारा ढका हुआ ज्ञान। तेन मुह्यन्ति जन्तवः, उसी से मोहित हो रहे हैं सभी प्राणी। अज्ञानेनावृतं ज्ञानं तेन मुह्यन्ति जन्तवः। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, परमात्मा न तो किसी के पाप कर्मों को, न ही पुण्य कर्मों को ही ग्रहण करते हैं, किंतु अज्ञान से ज्ञान ढका हुआ होता है, उसी से सभी प्राणी मोहित हो रहे हैं।